नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरी चैनल CIVIL ENGINEERING FORUM में। दोस्तों, क्या आप सर्दी से बचने के लिए एक room heater खरीदने की सोच रहे हैं? पर मैं आपको ये बता देना चाहूँगा कि ये room heater खरीदने से आप इस ठंड से तो बच जाओगे, पर क्या Side Effects है इसे इस्तेमाल करने के, क्या प्रॉब्लम्स आपको फेस करने पड़ सकते हैं, और ज़्यादातर यहाँ पे हम health problems की भी बात करेंगे और इसके क्या पॉसिबल सॉल्यूशंस है। तो इन सभी चीज़ों के बारे में आज हम डिटेल में देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं top 5 problems of using a room heater से। इसमें प्रॉब्लम नंबर 1 है इट बर्न्स दी ऑक्सीजन। जी हाँ दोस्तों, ज़्यादा देर तक room heater चालू रखने पे हमारे रूम में जो ऑक्सीजन लेवल होता है वो डाउन हो जाता है, क्योंकि कोई भी हीटर में कंबशन प्रोसेस होती है और ये कंबशन कंप्लीट करने के लिए ऑक्सीजन रिक्वायर्ड होता है। और इसीलिए आपने कई बार ये महसूस किया होगा कि room heater या कार में हीटर स्टार्ट करने के कुछ देर बाद ही आपको सफोकेटिंग फील होने लगता है, आपको एक घुटन सी होने लगती है। इसका रीज़न यही है कि वो ओपन स्पेस में ऑक्सीजन डाउन हो गया, ऑक्सीजन कम हो गया होता है। तो एज़ पर डॉक्टर्स ये चीज़ बिल्कुल रिकमेंडेड नहीं है। तो मतलब आपको इस चीज़ का सामना करना पड़ सकता है। इसकी वजह से आपको बहुत सी बीमारियां हो सकती है जो हम आगे देखेंगे। और इसके पॉसिबल सॉल्यूशन की बात करें तो जब भी आप कोई room heater इस्तेमाल करते हैं तो आपको थोड़ी सी अपनी जो विंडो है, खिड़की है, वो थोड़ी सी खोल देनी है, या फिर रूम का डोर थोड़ा सा ओपन रखना है ताकि एयर सर्कुलेशन बना रहे। और इससे क्या है कि ऑक्सीजन लेवल जो है वो आपके रूम में मेंटेन रहेगा। और दूसरा सॉल्यूशन ये है कि मार्केट में अगर आप देखोगे तो वहाँ पे टेक्नोलॉजी के साथ मूव होते हुए oil based room heater invent हुए हैं। इसमें क्या है कि ऑयल जो रहता है वो गर्म होता है, इसमें कोई ब्लोअर फैन नहीं रहता जो कि नॉर्मल हीटर्स में रहता है। पर क्योंकि इसमें गर्म ऑयल है तो जैसे जैसे हमारे रूम की हवा जो है वो इसके कांटेक्ट में आएगी, हमारा रूम जो है वो गर्म होता जाएगा, टेम्परेचर बढ़ता जाएगा। तो इस प्रिंसिपल पर यह वर्क करेगा और इसमें हमारा ऑक्सीजन लेवल भी मेंटेन रहेगा। तो अगर आप एक room heater खरीदना ही चाहते हैं तो आप इसे प्रेफर कर सकते हैं। बाकी कन्वेक्शन, वो जो ब्लोअर room heater है, फैन टाइप room heater है, या फिर हेलोजन room heater, वो जो लाइट वाला room heater आता है, वो आपको नहीं खरीदना। फिर सेकंड प्रॉब्लम है it reduces humidity in the air. Winters में एक तो पहले से एयर थोड़ी सी ड्राई रहती है और इसीलिए हम बॉडी लोशन का इस्तेमाल करते हैं। पर एक room heater इस्तेमाल करने से क्या होगा कि ये हवा और ड्राई हो जाएगी, आपको थोड़ी देर बाद अपनी स्किन पे ड्राइनेस महसूस होने लगेगी। ज़्यादा room heater का इस्तेमाल करने से ऐसे एटमॉस्फेयर की वजह से आपकी स्किन में सेंसिटिविटी, रफनेस और ईचिंग जैसी स्किन प्रॉब्लम्स का आपको सामना करना पड़ सकता है। इसके पॉसिबल सॉल्यूशंस की बात करें तो यहाँ पे भी अगर आप चाहो तो oil based room heater prefer कर सकते हो, इससे आपके रूम की ह्यूमिडिटी भी कम नहीं होगी। और या फिर अगर आप चाहो तो बाउल में पानी भर के आप कोई भी एक कोने में रख सकते हैं, हालांकि इससे इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, पर थोड़ा बहुत जो है वो इससे फ़र्क पड़ सकता है, ह्यूमिडिटी मेंटेन हो सकती है।
फिर नंबर थ्री पे है it can make the indoor air toxic. दोस्तों, कुछ ऐसे रूम हीटर्स मार्केट में बिक रहे हैं जो कि कार्बन मोनोक्साइड जैसे खतरनाक गैसेस एमिट करते हैं, जो कि हमारी हेल्थ के लिए बहुत बहुत ज़्यादा हानिकारक है। और अगर आपके रूम में इनफ वेंटिलेशन नहीं है और आप हर रोज़ ये हीटर स्टार्ट करके सोते हैं तो इसमें आपको रेस्पिरेटरी इश्यूज़ जैसे कि अस्थमा हो सकता है, फिर एलर्जिक प्रॉब्लम्स या फिर कम ऑक्सीजन की वजह से कोई भी सीरियस हेल्थ प्रॉब्लम हो सकता है। तो इसका पॉसिबल सॉल्यूशन है कि रूम में हीटर इस्तेमाल करते वक्त हमें इनफ वेंटिलेशन बनाए रखना है, जैसे कि हमने बात की। फिर प्रॉब्लम नंबर फोर है, a fluctuation in temperature can cause problems. ठंड में room heater स्टार्ट करके वहाँ पे वर्क करने में बहुत मज़ा आता है, आपको ठंड का एहसास तक नहीं होता। पर जैसे ही आप किसी काम से बाहर जाओगे तब आपके बॉडी को टेम्परेचर चेंज रियलाइज़ होगा। यहाँ पे आपका बॉडी एक सडन टेम्परेचर चेंज महसूस करेगा। ऐसा रिपीटेडली होने से आपके बॉडी में इम्यून सिस्टम वीक हो सकती है और फिर पेट में डाइजेशन के प्रॉब्लम आपको धीरे धीरे होने शुरू हो जाएंगे। इसका पॉसिबल सॉल्यूशन ये है कि हीटर का हम कम से कम इस्तेमाल करें और इसमें उतना ही टेम्परेचर सेट करें जितना सस्टेन करने के लिए आपको कंफर्टेबल लगे और आपके बॉडी को ऐसे सडन टेम्परेचर चेंज का सामना करना ना पड़े। और फिर लास्ट प्रॉब्लम नंबर फाइव जो हम सब जानते हैं, can cause potential fire accidents. Electric space heater जो होते हैं वो रूम को गर्म तो रख पाते हैं, पर इसकी वजह से हमेशा फायर हैजार्ड रहता है। Room heater electric short circuit की वजह से आग लगने के चांसेस तो हमेशा ही रहते हैं, चाहे कितना भी सेफ आपका हीटर क्यों ना हो। तो इसीलिए हीटर को हमेशा यूज़ करते वक्त हमें इससे तीन फीट तक की दूरी बनाए रखनी है और इस टाइप के हीटर को हमेशा अपने सुपरविजन में ही चालू रखना है। और इसी वजह से अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो उनको इस हीटर से तो दूर ही रखना है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा और अगर ऐसा है तो इसे लाइक कर दीजिए और मेरी चैनल CIVIL ENGINEERING FORUM को सब्सक्राइब ज़रूर करें। This is all for today. Thank you for watching.